How to fix Windows 10 auto press key problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Windows 10 पर ऑटो की प्रेस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। मैन्युअली नहीं दोस्तों, यहाँ पे ऑटोमेटिकली, ठीक है। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऑटो, अ, प्रेस की प्रॉब्लम, ठीक है, सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले जाना है अपने स्टार्ट बटन पे, ठीक है, स्टार्ट बटन पे। उसके बाद क्लिक कीजिए अपने सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे, अ, चलिए हम सेटिंग को एक बार सेलेक्ट करते हैं। तो कहाँ पर होगा वो सेटिंग दोस्तों, यहाँ पे हमें सर्च करना है, ठीक है। तो ये वाला सेटिंग नहीं है, तो हम जाएंगे डिवाइस के ऑप्शन पे। तो डिवाइस में भी ये ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, तो पर्सनलाइज ऑप्शन पे नहीं होगा। ओके, अपडेट एंड सिक्योरिटी, ठीक है, अपडेट एंड सिक्योरिटी पर जाने से आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है, ठीक है, ट्रबल शूट। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आ जाइए। तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, कीबोर्ड ऑप्शन। तो लेफ़्ट क्लिक कीजिएगा, ठीक है, कीबोर्ड ऑप्शन पे लेफ़्ट क्लिक कीजिए। उसके बाद रन द ट्रबल शूटर यहाँ पे बता रहा है, तो आपको रन द ट्रबल शूटर पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी प्रॉब्लम है ये डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में डिटेक्ट कर रहा है। अगर कीबोर्ड में कोई भी प्रॉब्लम है दोस्तों वो आपको यहाँ पे शो करके बता देगा, ठीक है। Trouble shooting has completed, no changes और अपडेट वेर नेसेसरी। तो बिल्कुल मेरा कीबोर्ड सही सलामत यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, कोई भी यहाँ पर, अ, सॉल्यूशन करने की अभी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिलहाल मेरे कीबोर्ड के बारे में हम बात कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपके कीबोर्ड में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम होगा तो प्रॉब्लम डिटेक्ट करेगा। डिटेक्ट करने के बाद दोस्तों वो आपको बताएगा क्या करना होगा, ठीक है। तो आप उनके डायरेक्शन को फॉलो कीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है रिकवरी का। रिकवरी ऑप्शन पे जाके आपको क्या करना है, रिस्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
तो रिस्टार्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो पीसी है रिस्टार्ट करना चाहेगा तो कुछ आपको यहाँ पे और ऑप्शंस जो है सेलेक्ट करने के लिए दिया जाएगा, ठीक है। जैसे आप रिस्टार्ट नाउ पे क्लिक करते हैं तो वो सब प्रोसेस में करते हुए आपको पीसी को एक बार रिस्टार्ट कर देना है, ठीक है, इस सेटिंग की मदद से। उसके बाद आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड, ठीक है। साथ ही साथ अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पे अवेलेबल है तो सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देखिए, तो सॉफ्टवेयर अपडेट करने से इस तरीके का जो इशू है कम्प्लीटली फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन आप यहाँ पे कर सकते हैं, उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आज के इस वीडियो पर बस इतने, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.